Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एमसीसी के first round counseling के लिए चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो चुका है। मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि आपने step by step choice fill कैसे करनी है। इसके साथ ही साथ यह भी बताऊँगा कि चॉइस फिल करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। जो हाई कट ऑफ वाले स्टेट्स हैं जैसे राजस्थान, हरियाणा, बिहार, यूपी, तो उन कैंडिडेट को स्टेट all india quota से seat लेनी चाहिए या फिर state quota से seat लेनी चाहिए। इसके बाद में जो चॉइस फिलिंग करते समय किन किन फैक्टर्स का ध्यान रखना चाहिए इसके बारे में भी मैं इस वीडियो में बताऊँगा आपको। तो स्टेप बाय स्टेप registration कैसे करना है इसके बारे में मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रखा है। आप वहाँ से वो वीडियो देख सकते हैं अगर आपने अभी तक registration नहीं किया है तो। अगर आपको चॉइस फिलिंग के ऑर्डर के बारे में ये जानकारी लेनी है तो आप हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। उसके पेज नंबर 112 पर मैंने ये पूरी जानकारी दे रखी है। और आप हमारी पेड counseling सर्विस भी लेना चाहते हैं तो बुक डाउनलोड करने के बाद हमारी टीम आपसे संपर्क कर लेगी। तो आइए मैं आपको चॉइस फिलिंग का सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बता देता हूं। तो हम चॉइस फिल करते समय सबसे पहले mcc.nic.in की वेबसाइट पर विजिट करेंगे। यहाँ ऑनलाइन registration का हमें ऑप्शन मिलेगा। ऑनलाइन registration के ऑप्शन के बाद में ऑलरेडी हमने रजिस्टर कर रखा है तो यहाँ roll number, password, security pin fill करने के बाद साइन इन करेंगे। अगर नया registration कर देंगे, न्यू कैंडिडेट registration पर क्लिक करके नया registration करने के बाद में यहाँ साइन इन करेंगे। साइन इन करने के लिए आपके मोबाइल पर ओटीपी जाता है। ये इस बार अच्छी सुविधा दे रखी है ताकि आपके इस लॉगिन का कोई मिसयूज ना कर सके। तो ये ओटीपी डालने के बाद में आपने साइन इन करना है। तो जैसे ही आप साइन इन करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आएगा। इसमें home, choice filling, manage filled choices, choice under change, choice इसमें इसके बाद में ये सारा ऑप्शन दे रखा है। लॉक चॉइस का भी ऑप्शन दे रखा है। तो अभी आपने चॉइस लॉक नहीं करनी है, ये बाद में 24 को ऑटोमेटिक लॉक हो जाएँगी, उस समय आपको समय भी दिया जाएगा। तो इसमें सबसे पहले हम देखें लेफ्ट साइड में सारे कॉलेज दिए गए हैं, जिन्होंने ये वो कॉलेज हैं जिनके लिए आप एलिजिबल हैं, आपने उनके लिए अप्लाई किया है। अगर आपने यहाँ पर all India quota open seat के लिए अप्लाई किया है तो वही दिखाई देंगी, यहाँ पर डिम्ड seat नहीं दिखाई देगी।
तो इस प्रकार से ये ऑप्शन है इसके अंदर। तो लेफ्ट साइड के अंदर सारी कॉलेजें हैं, इनको आप फिल्टर भी कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले इंस्टीट्यूट का नाम दिया गया है, उसके बाद में प्रोग्राम दिया गया है, course MBBS, BDS, BSc nursing. तो इसमें अगर आप mbbs के लिए करना चाहें तो ये ध्यान रखना है आपने, क्योंकि कई सेम कॉलेज में दोनों course भी हैं, mbbs bds भी है। तो यहाँ पर स्टूडेंट काफी गलतियां करता है, वो mbbs course देखता नहीं है, वो कॉलेज देख के सिलेक्ट कर देता है, बाद में पता लगता है वो कॉलेज में उस bds course के लिए अप्लाई कर दिया। तो ये आपने ध्यान रखना है। इसके बाद में यहाँ पर एक्शन में ऐड करना है आपने। जैसे ही आप ऐड करेंगे राइट साइड में जो जो कॉलेज चूज करेंगे वो राइट साइड में आती जाएंगी। इसके बाद आप राइट साइड से यहाँ रिमूव भी कर सकते हैं, उस कॉलेज की चॉइस को अप भी कर सकते हैं और डाउन भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अवेलेबल चॉइस भी दिखाई देंगी, फील्ड चॉइस भी दिखाई देंगी। तो इस प्रकार से आप चॉइस फिल कर सकते हैं। लेकिन ये चॉइस फिल आपने बड़े ही ध्यान से करनी है। ये आप course का ध्यान रखें, कॉलेज का ध्यान रखें, कोटा का ध्यान रखें, और इसके बाद में आप जो राइट साइड में चॉइसें आ रही हैं उनको भी एक बार प्रायोरिटी वाइज चेक कर लें। ये सब करने के बाद में आपने सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है और फिर जैसे ही आपकी चॉइसें पूरी हो जाती हैं उसके बाद में आपने लॉग आउट कर देना है। अब हम यहाँ बात करेंगे कि चॉइस फिल करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहले पॉइंट है चॉइस सीरियल नंबर, तो यानी कि चॉइस कौन से क्रम में भरे। तो चॉइस हमेशा टॉप से लोवेस्ट के क्रम में फिल करनी चाहिए, चाहे आपके मार्क्स कितने भी हो। पहले टॉप कॉलेज फिल करें, उसके नीचे जो लोवेस्ट कॉलेज हैं वो फिल करें। अभी काफी स्टूडेंट का यहाँ कंफ्यूजन रहता है इस बात को लेकर कि अगर किसी कॉलेज को हमने 45 नंबर पर सीरियल पर फिल की है, मैं दोबारा बता देता हूं, ये कंफ्यूजन काफी स्टूडेंट्स को होता है। अगर किसी स्टूडेंट ने किसी कॉलेज को 45 सीरियल नंबर पर फिल की है और उसी कॉलेज को उस कैंडिडेट से डाउन रैंक के कैंडिडेट ने 30 नंबर पर फिल की है, यानी कि उसने पहले फिल कर दी है, तो ये पहले किसको मिलेगी? तो ये पहले अप कैटेगरी वाले कैंडिडेट को मिलेगी, चाहे उसने 45 सीरियल नंबर पर ही उसको क्यों न भरा हो। 30 वाला कैंडिडेट उसके बाद की रैंक का है, जिसने 30 सीरियल पर भरा है वो उसकी बाद की रैंक का है, उसको बाद में मिलेगी। पहले 45 वाले यानी कि अपर रैंक कैंडिडेट को seat मिलेगी। तो ये थोड़ा सा आप कंफ्यूजन ना रखें इसमें, आप टॉप से लोवेस्ट के क्रम में ही कॉलेज फिल करें।
अब नेक्स्ट पॉइंट है ट्यूशन fees. ट्यूशन fees का आपने ध्यान रखना है चॉइस फिल करते समय। ट्यूशन fees जैसे हरियाणा, पंजाब, उत्तराखंड, महाराष्ट्र, एमपी, इन स्टेट्स की fees ज्यादा है। इसके बाद कॉलेज की fees को भी दिमाग में रखें, जैसे तमिलनाडु की राजा मुथैया होगी, आईआरटी कॉलेज होगी, तो इन कॉलेजों की, इंडिविजुअल कॉलेजों की fees भी ज्यादा है। इसके अलावा एमजीएम वर्धा है, इसकी fees भी ज्यादा है। तो आप ट्यूशन fees का खास ख्याल रखें, फिर करें इसमें। इसके बाद में थर्ड पॉइंट है अटैच्ड हॉस्पिटल। mbbs की स्टडी करते समय medical college के साथ जुड़े हुए हॉस्पिटल की विशेष भूमिका होती है। आपको फर्स्ट ईयर में तो कॉलेज में थ्योरी और प्रैक्टिकल की क्लासें होती हैं, डाइसेक्शन के साथ में क्लासें होती हैं, लेकिन इसमें second ईयर से आपकी हॉस्पिटल पोस्टिंग स्टार्ट हो जाती है। तो अगर आपको कॉलेज के साथ अच्छा हॉस्पिटल जुड़ा हुआ होगा तो आपको mbbs के दौरान सीखने का अच्छा मौका मिलेगा। तो ऐसी कॉलेजें चुने जिनके हॉस्पिटल में पेशेंट फ्लो अच्छा है। अभी हमारे सामने समस्या ये आती है कि हमें कैसे पता करें कौन सी medical college के साथ में कौन सा हॉस्पिटल जुड़ा हुआ है और इसमें पेशेंट फ्लो कितना है। तो इसके लिए आप पर्टिकुलर medical college की वेबसाइट ओपन करके ये सारी चीजें वहां से देख सकते हैं। वहां पर उसके साथ अटैच्ड हॉस्पिटल की जानकारी आपको मिल जाएगी, वो कितना बेडेड हॉस्पिटल है, उसमें कौन-कौन सी ब्रांच है, तो ये सब आप सर्च करके देख सकते हैं। या फिर आपका अगर कोई दोस्त किसी medical college में ऑलरेडी पढ़ रहा है, वो आप medical college लेना चाहते हैं तो आप उससे भी पूछताछ कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है मोर सीट्स, यानी मतलब यह है कि ज्यादा seat वाला कॉलेज पहले प्रिपेयर करें। जिन कॉलेजेज में 250 सीट्स हैं उनको पहले प्राथमिकता दें, उसके बाद 200, 150, 100 के क्रम में फिल करें। मेरा कहने का मतलब यह है कि जिन कॉलेज में ज्यादा सीट्स होती हैं वो उतना ही ज्यादा बेडेड हॉस्पिटल उसके साथ जुड़ा हुआ होता है और उस हॉस्पिटल में सीखने का अच्छा मौका मिलता है। इसके बाद में हम नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं PG Seats का। ये फैक्टर भी काफी काम करता है। जिस स्टेट में PG Seats ज्यादा हैं जैसे महाराष्ट्र, कर्नाटक, तो ऐसे स्टेट को प्रेफरेंस दें, क्योंकि आप जिस स्टेट से mbbs करेंगे वहां की 50% state quota seat के लिए दावेदार रहेंगे। पीजी में स्टेट रेजिडेंस डोमिसाइल का कुछ ही स्टेट में होता है, जैसे महाराष्ट्र, कर्नाटका, बाकी स्टेट्स में जहां से आप mbbs करेंगे वहां की आप वहां के लिए एलिजिबल रहेंगे PG Seats के लिए। तो ये भी आपने ध्यान रखना है।
नेक्स्ट पॉइंट है एस्टेब्लिशमेंट ऑफ medical college. ये पुराने कॉलेज को पहले प्रेफरेंस दे, उसके बाद अपने नियर बाई के जो अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग न्यू कॉलेज फिल करें। इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट है स्टेट प्रायोरिटी। आप पहले अपने नियर बाई स्टेट फिल कर सकते हैं, मगर दूर स्टेट में अगर आपको अच्छी कॉलेज मिल रही तो वो आपको लेनी चाहिए। आप अपने स्टेट से बाहर निकलेंगे तो पीजी के तो फायदा होगा ही होगा आपको, साथ में आपका आउटर नॉलेज भी इंक्रीज होगा। आप ज्यादा लोगों के साथ इंटरेक्ट होंगे तो आपको और ज्यादा कुछ करने के मोटिवेशन मिलेंगे, आपकी सोच है उसका लिमिटेशन बढ़ेगा। हमेशा नए लोग, नई जगह से आदमी बहुत कुछ सीखता है। लास्ट में एक सर्विस Bond का स्टूडेंट को काफी ज्यादा कंफ्यूजन होता है। इसके बारे में मैंने देखा काफी स्टूडेंट बहुत ही चिंतित रहते हैं Bond के बारे में। तो Bond की आपको जरा भी टेंशन नहीं लेनी है। अभी देखो, एक साल का Bond तो हर एक स्टेट में है ही, तकरीबन है ही। आप अपने स्टेट में भी mbbs करेंगे या किसी दूसरे स्टेट में भी करेंगे तो वन ईयर का Bond तो तकरीबन स्टेट्स में है, सभी में नहीं है लेकिन तकरीबन स्टेट में है। किसी किसी स्टेट में ये दो साल का है, किसी में ये पांच साल का भी है। मगर इससे टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। ऑन ग्राउंड में देखा गया है कि अगर कोई ऐसी कंडीशन आ जाती है, जैसे अभी महामारी चल रही थी, उस समय हर एक स्टेट को डॉक्टर्स की जरूरत थी, तो ऐसी कंडीशन में वो Bond जो आपने साइन किया है उसका यूज करते हैं स्टेट government. बाकी उसका एक टाइम होता है कि इतने दिन तक अगर government आपसे सर्विस नहीं करवा रही है तो वो Bond आपका कैंसिल हो जाएगा। तो ये सर्विस Bond को लेके आपको ज्यादा टेंशन नहीं लेनी है। और इसके बारे में अभी पांच साल आप mbbs करोगे, उसके बाद में स्टेट्स के रूल अलग आते रहते हैं, तो इसका ज्यादा टेंशन नहीं लेना है, ज्यादा आपको दिमाग भी नहीं लगाना है किसमें कितना Bond है क्या है। तो इस प्रकार से आप Bond की कंडीशन देख सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप Bond की टेंशन न लेते हुए आप अच्छे कॉलेज का ध्यान रखें, उसमें आप admission लें। तो ये कुछ बातें थी, ये कुछ फैक्टर्स थे जो आपको चॉइस फिल करते समय ध्यान में रखने हैं। अब जो हाई कट ऑफ वाले स्टेट्स हैं, जैसे राजस्थान हो गया, बिहार हो गया, हरियाणा हो गया, यूपी हो गया, इनमें तो राजस्थान ही सबसे टॉप में है हाई कट ऑफ में। तो इन स्टेट्स के कैंडिडेट को अपने स्टेट की बजाय all india quota seat को प्रिपेयर करना चाहिए। उनके मार्क्स चाहे टॉप हो या लो हो या मीडियम हो, सभी कैंडिडेट को all india quota प्रिपेयर करना चाहिए। टॉप मार्क्स होंगे तो अदर स्टेट के उनको टॉप कॉलेजेस मिलेंगे। जैसे अगर किसी के 660 हैं, 670 हैं, 680 हैं, वो भी टॉप कॉलेज ले सकते हैं। इससे थोड़े डाउन मीडियम कैंडिडेट हैं, बॉर्डर लेवल के कैंडिडेट हैं, तो अदर स्टेट में उनको ठीक सी seat मिल जाएगी। तो इस प्रकार से all india quota को आप प्रिपेयर करें। अभी तो all india quota में आपको फायदा हो गया है कि ये फोर राउंड्स भी हो गए हैं, इन स्टेट्स के लिए अच्छा फायदा हुआ है, सबसे ज्यादा राजस्थान स्टेट को फायदा हुआ है इसमें।
इसके अलावा जो लो कट ऑफ वाले स्टेट्स हैं, जैसे महाराष्ट्र हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, उत्तराखंड हो गया, उनको अपने स्टेट्स में ही seat लेनी चाहिए, क्योंकि ऑल इंडिया की बजाय उनको अपने स्टेट में अच्छी seat मिलेगी। all india quota से इतनी अच्छी seat मिलने के बजाय उनको state quota से बेहतर seat मिलेगी। तो जो लोग कट ऑफ स्टेट है वो कैंडिडेट अपने स्टेट में ही आ, seat प्रिफेयर करें तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये कुछ कंडीशनें थी, कुछ फैक्टर्स थे। फिर आपने अपने हिसाब से अपने फैक्टर्स बनाने हैं। मैंने जो बताया है इन बातों को आपने ध्यान रखना है, तो अपने हिसाब से फिर चॉइस फिल कर दें आप। आ, बाकी जैसे जैसे इसके बारे में कोई अपडेट आएगा या फिर आपको कोई गाइडेंस देना होगा तो मैं आपको एक वीडियो लेके आऊंगा जिसमें ऑल ओवर क्या परेशानी होगी आपको चॉइस फिल करते समय, कैसे कैसे करना चाहिए, इसका मैं विस्तार से बता दूंगा। मिलेंगे नए अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।